Xiaomi का latest tablet Xiaomi Pad 6s Pro already launch हो गया है, सेल पर भी है, लेकिन चाइना के अलावा कहीं और लॉन्च नहीं हुआ है। मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करने वाला हूं, बिल्कुल साफ-साफ मैं आपको बताने वाला हूं कि इंडिया में Xiaomi Pad 6s Pro नहीं लॉन्च हुआ है। कब लॉन्च होगा इसके बारे में भी अभी कोई भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है। कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि Xiaomi Pad 6s Pro बहुत ही जल्द ग्लोबली लॉन्च होगा, लेकिन इस बात पर बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं किया जा सकता है, क्योंकि ऐसी ही न्यूज़ Xiaomi Pad 6 Max के टाइम पर भी आई थी और Xiaomi Pad 6 Max अभी तक इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है, ना ही कभी इंडिया में लॉन्च होगा। वैसा ही same Xiaomi Pad 6s Pro के साथ भी हो सकता है। मेरी पर्सनल ओपिनियन है कि अगर आप Xiaomi Pad 6s Pro का वेट ज़्यादा दिन से कर रहे हैं और आपको कोई जल्दी नहीं है टैबलेट लेने में, तो कुछ दिन वेट कर लीजिए। अगर कोई ट्रस्टेड सोर्स से न्यूज़ आएगी या फिर Xiaomi की तरफ से ऑफिशियल न्यूज़ आएगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। बाकी मुझे तो नहीं लगता कि Xiaomi अभी जल्दी में कोई टैबलेट इंडिया में लॉन्च करेगा भी, तो आप बहुत ही आराम से सोच लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद आप डिसाइड करिएगा। और अगर लॉन्च होगा भी इंडिया में तो इस ईयर के एंड तक होगा, या फिर आप सिक्स मंथ्स के बाद की बात करिए, जून जुलाई अगस्त के आसपास, या फिर लास्ट में नवंबर दिसंबर में लॉन्च होगा। तो अगर आप इतना वेट कर सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप करिए, लेकिन अगर आपको पढ़ाई के लिए या किसी और काम के लिए जल्दी चाहिए है तो आप ले लीजिए, एक दो हफ्ता देख लीजिए, उसके बाद आप आराम से कोई भी टैबलेट खरीद लीजिएगा। काफ़ी सारी वीडियोज़ मैंने इसमें अपलोड की हैं। Xiaomi ने Pad 6 Max की तरह इस बार भी धोखा दिया है इंडियन फैंस को। काफ़ी टाइम से मैं इस टैबलेट को कवर कर रहा हूँ, काफ़ी सारी मैंने वीडियोस अपलोड की। पहले सुनने में आ रहा था कि Xiaomi Pad 7 Pro आने वाला है, अब सुनने में आया कि Pad 7 Pro नहीं बल्कि Pad 6s Pro आएगा और इंडिया में भी लॉन्च होगा। फिर अब रिसेंट न्यूज़ है कि चाइना में ऑलरेडी लॉन्च हो गया है, सेल पर भी है, लेकिन इंडिया में और बाकी जगह लॉन्च नहीं हुआ है। तो चलिए, अब चाइना में लॉन्च हो गया है तो अगर आप वेट करने वाले हैं इसका, तो मैं आपको इसके कुछ फीचर्स और बाकी चीज़ों की इन्फॉर्मेशन भी बता दे रहा हूँ। Xiaomi ने बहुत ही शानदार फीचर्स दिए हैं अपने इस टैबलेट में। 12.4 इंच की display with a refresh rate of up to 144 hertz, साथ ही साथ टच सैम्पलिंग रेट भी 240 हर्ट्ज का है। HDR10 support, Dolby Vision, hardware level blue light reduction, 900 nits की पीक ब्राइटनेस दी है। तो अगर आप कहीं भी ब्राइट सनलाइट में गेमिंग करेंगे या फिर कोई और टास्क करेंगे तो भी आपको सब कुछ साफ डिस्प्ले में दिखने वाला है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन भी दी है। परफॉर्मेंस भी बहुत ही ज़्यादा शानदार फास्ट टैबलेट है, काफ़ी ज़्यादा 3.2 gigahertz octa core Snapdragon 8 Gen 2 chipset, better graphics के लिए Adreno next gen GPU, up to sixteen G B RAM, eight G B, twelve G B and sixteen G B के तीन वेरिएंट्स। इसके अलावा स्टोरेज में भी तीन वेरिएंट्स मिलेंगे, two fifty six G B, five hundred twelve G B and one T B. Android version 13 out of the box based on Mi user interface 14, dual rear camera setup, 50 megapixel का primary sensor with 2 megapixel depth sensor, 4K video recording support के साथ। सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए फ्रंट में 32 मेगापिक्सल का स्नैपर। काफ़ी प्रीमियम टैबलेट है, थिकनेस है just 6.26 mm, weight 590 gram, USB type C support, Dolby Atmos support, चार स्पीकर्स, चार microphones, WiFi version 6, Bluetooth 5.3। Battery backup भी काफ़ी शानदार होने वाला है क्योंकि Xiaomi ने इसमें दी है powerful massive battery of 10,000 mAh with 120 watt fast charge support. Price और अवेलेबिलिटी की बात करूं तो तीन कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है, black, blue and green. Base variant यानी eight G B RAM plus two fifty six G B internal storage की प्राइस है thirty two hundred ninety nine yuan, Indian currency में लगभग thirty eight thousand six hundred ten rupees. Twelve G B RAM plus two fifty six G B internal storage वाले वेरिएंट की प्राइस है thirty five hundred ninety nine yuan, Indian currency में लगभग forty two thousand one hundred twenty rupees. Twelve G B RAM plus five hundred twelve G B internal storage वाले की प्राइस है forty six thousand seven hundred ninety rupees Indian currency में, और अगर हम चाइनीज़ करेंसी में बात करें तो three thousand nine hundred ninety nine yuan. वहीं अगर टॉप एंड जो वेरिएंट है यानी sixteen G B RAM plus one T B internal storage, तो इस टॉप एंड वेरिएंट की प्राइस है forty four hundred ninety nine yuan, Indian currency में लगभग fifty two thousand six hundred forty rupees. जैसा कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि चाइना में ऑलरेडी लॉन्च हो गया है, सेल पर भी है, तो अगर आपको ये टैबलेट इंडिया में लॉन्च होता भी है तो इसकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा होगी। Thirty eight thousand six hundred ten rupees starting price है चाइना में। इंडिया में किसी भी कीमत पर इससे कम प्राइस रेंज में नहीं लॉन्च होगा। तो मेरे ख्याल से अगर आप फोर्टी थाउजेंड तक स्पेंड करने के लिए तैयार हैं तो क्यों इस टैबलेट का वेट करेंगे। इससे अच्छे टैबलेट्स ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हैं। आप एप्पल तक का कोई भी टैबलेट ले सकते हैं जो कि आपको इस प्राइस रेंज में आराम से अच्छा टैबलेट मिल जाएगा। जैसे कि एप्पल आईपैड टेंथ जनरेशन जो 2022 में लॉन्च हुआ था वो आपको मिल जाएगा फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में। बहुत ही शानदार आईपैड है, आपको मज़ा आ जाएगा बिल्कुल ही। अगर आपको और भी ऑप्शंस देखने हैं एप्पल के अलावा तो आप वन प्लस का देख सकते हैं। इसके अलावा और भी कंपनीज़ ने लॉन्च किए हैं, सैमसंग का भी आप देख सकते हैं, आपको अच्छे फीचर्स मिल जाएंगे। फोर्टी थाउजेंड काफ़ी ज़्यादा प्राइस होती है, तो अगर Xiaomi का ही आपको लेना है तब अलग बात है, वरना आप इस टैबलेट का बिल्कुल भी वेट मत करिए। एप्पल की तरफ आप जाइए। अगर एप्पल की तरफ को आपको नहीं जाना है तो सैमसंग या फिर आप वन प्लस की तरफ भी जा सकते हैं। बाकी आपको क्या लगता है कि क्या आप Xiaomi का ही वेट करेंगे या फिर किसी और कंपनी को प्रीफर करेंगे, कौन सी कंपनी को प्रीफर करेंगे, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। ऐसी ही और इन्फॉर्मेशन के लिए अपकमिंग टैबलेट्स, स्मार्ट वॉचेज या फिर स्मार्टफोन्स के लिए आप सब्सक्राइब बटन पर भी क्लिक कर सकते हैं। बाकी आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye till then.